इम्रान ने पेश की मिसाल, निकाह के कार्ट पर छवाई भगवान गणेश की फोटो और श्लोक, तस्वीरें उत्तराखंड के किछा के नगर के सेंजना गाउंग नेवासी इम्रान और उनके पिता फरियाद हुसेन ने हिंदू मुसल्मान भायचारे की अनोखी मिसाल पेश की है उन्होंने अपने बेटे के निकाह को अमन का पैगाम दिने वाली और सौहादर कायम रखने की अनूठी पहल का उदाहरन बना दिया है हिंदू के घर भेजे गए निकाह के सभी कार्डों पर भगवान गनेश की फोटो लगाई गई है और नियोता भी हिंदू रीती रिवाज की तरह ही दिया गया है फर्याद हुसेन के चार बेटों इम्रान, मो, उस्मान, जीशान और फैजान में सबसे बड़े बेटे इम्रान हुसेन का निकाह पांच मार्च को है यह निकाह भी हर निकाह की तरह है इसामान यह होगा लेकिन जो बात इस निकाह को खास बनाती है वे है इमरान के निकाह का कार्ट फर्याद हुसेन ज्यादा पड़े लिखे नहीं है लेकिन उन्होंने हिंदू मुसल्मान भाईचारे का जो पार्ट समाज को पढ़ाया है वे तारीफ एकाबिल है इमरान के निकाह के जब कार्ट छपने की बात आय तो फर्याद हुसेन ने अपने हिंदू भाईयों के लिए हिंदू रिते रिवाज के मुताबिक ही कार्ट छपवाए ये कार्ड जब उनके जानने वाले हिंदू भाईयों के घर गए तो सभी ने उनकी इस अनूठी पहल का दिल खोल कर स्वागत किया इस कार्ड में हिंदूओं के रिती रिवाज के तहट भगवान गनेश की फोटो सबसे उपर लगाई गई है और शलोक भी छापे गए है जब फरियाद हुसेन से इस बारे में बात की गई तो उन्होंने कहा कि हिंदू मुसल्मान आपस में भाई हैं और इस पहल से यह रिष्टा दोनों कौमों में और मजबूट हो बस यही सोच थी फरियाद हुसेन ने बताया कि हिंदू भाईयों के लिए मंगलवार को प्रीत भोज का आयोजन किया गया था अब भुदवार को मुसल्मानों के लिए दवत रखी है इम्रान के चाचा मुम्ताज बताते हैं कि खुदा एक है सिर्फ उसके नाम अलग अलग हैं हम सभी को अमन के लिए काम करना है उमीद है कि परिवार की इस पहल से हिंदू मुसल्मानों के बीच भाईचारे को बढ़ाने की जो कोशिश की गई है वे काम्याब होगी